हेलो बच्चों and welcome to the series of concepts of chemistry in three minute. तो पिछले वाले वीडियो में मैंने आपके सामने क्वेश्चन दिया था कि ऑक्सीजन का अगर इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाए तो इनमें क्या-क्या प्रॉब्लम है, इनमें कौन-कौन से रूल हैं जो वॉयलेट हो रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है, आप देखिए यहाँ टू एस वन लिख करके यहाँ टू पी फाइव कर दिया गया है। रियलिटी में कैसा होना चाहिए, two S two and two P four, क्योंकि एस की कैपेसिटी तक हमें पूरा इसको फिल करना था। तो कौन सा रूल वॉयलेट किया आपने? लोअर एनर्जी में टू पी की एनर्जी ज्यादा होती है, लोअर एनर्जी में अभी जगह बचा है, आप उसको बाहर लेके चले गए, तो आफबाउ प्रिंसिपल वॉयलेट हुआ। तो सबसे पहला तो फर्स्ट प्रिंसिपल ये है। दूसरा, दूसरा आते हैं, यानी क्या इसके अंदर पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल वॉयलेट हो रहा है। तो मैंने पिछले के पिछले वीडियो में आपको डिस्कस किया था कि पॉलीज तभी फेल होता है जब एक ही बॉक्स के अंदर, एक ही ऑर्बिटल के अंदर एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन के हो जाएं तब। यानी चेक करते हैं इसमें है क्या, इसमें नहीं है, इसमें, इसके अंदर है, इसके अंदर सेम स्पिन हो गया। और एक ही ऑर्बिटल में जब एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन से होते हैं तो उनके चारों क्वांटम नंबर का सेट सेम हो जाता है। कहने का मतलब इसका n का वैल्यू इन दोनों इलेक्ट्रॉन के लिए, इसके लिए और इसके लिए n, L, M and S सब कुछ सेम हो गया। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर कितना आएगा, टू पी है तो यानी टू आएगा। L का वैल्यू P के लिए कितना होता है, वन। M का वैल्यू किसी एक स्पेसिफिक ऑर्बिटल, मान लो मैंने ये minus one, zero and plus one कर लिया तो इसमें ये जीरो का जीरो दोनों के लिए हो गया। अगर मैं इसकी बात कर रहा हूं तो दोनों के लिए कितना हो गया ये प्लस वन, और साथ में स्पिन देखो आप दोनों का सेम ही था तो प्लस हाफ प्लस हाफ। कहने का मतलब बच्चों चारों क्वांटम नंबर का सेट इन दोनों इलेक्ट्रॉनों के लिए सेम हो गया। इसी वजह से बोलते हैं कि पॉलीज यहाँ पे वैलिड नहीं है। तो बिल्कुल आफबाउ फेल हो रहा है यहाँ पे, पॉली भी फेल हो जा रहा है। क्या Hund's rule of maximum multiplicity fail हो रहा है क्या? तो कुछ बच्चों ने आंसर किया था कि हाँ ये फेल हो रहा है, बट रियलिटी ये है कि ये भी फेल नहीं हो रहा है, ये भी फेल नहीं हो रहा है, बल्कि ये तो एकदम करेक्ट है। आप देखो मल्टीप्लिसिटी आप निकाल करके चेक करो, इनके केस में one two three four five electron with the same spin, तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी तो और भी अच्छी बात, two times of mod S plus one. जिन बच्चों को इनके बारे में आइडिया नहीं है वो हमारे पिछले वीडियो में जरूर देखें, लिंक मैं डाल दूंगा playlist का, पुराने वीडियो से आप एक्सप्लोर कर सकते हो। So two S plus one, two times of mod S, आप देखो यहाँ पे half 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 half, total ये कितने इलेक्ट्रॉन है, five, five by two plus one. तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी तो बल्कि और ज्यादा आ गई।
तो Hund's rule of maximum multiplicity यहां वॉयलेट नहीं हो रहा है, वॉयलेट सिर्फ और सिर्फ आफबाउ एंड पॉली हो रहा है। उम्मीद करता हूं कि आपको इसमें क्लैरिटी आई होगी। अगर आ रही है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें और इसी तरीके से चैनल पे बने रहें और सीखते रहें। Thank you.